नमस्कार दोस्तों, मैं bharti स्वागत करती हूं आप सबका मेरे चैनल Bharti ka Bhakti Bhav में। ज्ञान और बुद्धि के देवता गणेश जी सभी देवताओं में प्रथम पूज्य हैं। वे गणाधिपति हैं जिन्हें किसी दूसरे देवी देवताओं का आदेश मानने की मजबूरी नहीं। ये ऐसे देवता हैं जो जीवन को शुभ लाभ की दिशा देते हैं। वे हमारे जीवन में रिद्धि सिद्धि लाते हैं। गणेश जी की प्रतिमा लाने से पूर्व या घर में स्थापना से पूर्व यह सवाल सामने आता है कि श्री Ganesh ji ki sund kis taraf होनी चाहिए। क्या कभी आपने ध्यान दिया है कुछ मूर्तियों में उनकी सूंड दाईं तरफ या कुछ में बाईं ओर होती है। कुछ मूर्तियां सीधी सूंड वाली भी होती हैं। गणेश जी की अधिकतर मूर्तियां सीधी या उत्तर की ओर सूंड वाली होती है। मान्यता यह है कि गणेश जी की मूर्ति जब भी दक्षिण या बाईं की ओर सूंड वाली बनाई जाती है तो वह टूट जाती है। यदि संयोगवश आपको दक्षिणाव्रत मूर्ति मिल जाए तो विधि पूर्वक उसकी उपासना की जाए तो अभिष्ट फल मिलते हैं। तो चलिए आज बात करते हैं इसी विषय पर कि Ganesh ji ki sund kis taraf होनी चाहिए। कुछ विद्वानों का मत है कि दाईं ओर घूमी हुई सूंड वाले गणपति जी शुभ होते हैं, तो कुछ विद्वानों का मानना है कि बाईं ओर घूमी हुई सूंड वाले गणपति जी शुभ होते हैं। हालांकि दोनों प्रकार की सूंड वाले गणपति जी का अलग-अलग महत्व होता है। Ganpati ji ki sund मुड़ी हुई होने के कारण ही इन्हें वक्रतुंड कहा गया है। वक्रतुंड गणेश जी के भी दो स्वरूप हैं, दाहिनी सूंड वाले और बाईं सूंड वाले। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं बाईं सूंड वाले गणपति जी की। जिस मूर्ति में सूंड का अग्रभाग का मोड़ बाईं ओर होता है उन्हें वाममुखी गणपति जी कहते हैं। वाम यानी बाईं ओर या उत्तर दिशा। बाईं ओर चंद्र नाड़ी होती है, इसे ईड़ा नाड़ी भी कहते हैं। यह शीतलता प्रदान करती है। वह उत्तर दिशा अध्यात्म की पूरक है और आनंददायक है, इसलिए पूजा में अधिकतर वाममुखी गणपति जी की मूर्ति रखी जाती है। इनकी पूजा के लिए विशेष विधि विधान की आवश्यकता नहीं होती। आप किसी भी प्रकार के वस्त्र पहनकर वह सामान्य पूजा पद्धति से इन्हें प्रसन्न कर सकते हैं। ये थोड़े में ही संतुष्ट हो जाते हैं, वह त्रुटियों पर क्षमा कर देते हैं। अतः इस प्रकार की प्रतिमा घर में स्थापित करने के लिए शुभ मानी जाती है। ऐसी प्रतिमा को घर के अंदर स्थापित करके उसकी रोज पूजा अर्चना करनी चाहिए। इससे घर में सुख शांति व समृद्धि आती है। ऐसी मूर्ति की पूजा स्थायी कार्यों के लिए की जाती है, जैसे शिक्षा, धन प्राप्ति, व्यवसाय उन्नति, संतान सुख, विवाह, सृजन कार्य व पारिवारिक खुशहाली इत्यादि। इस प्रकार के गणेश जी को विघ्नहर्ता गणपति जी कहा जाता है। अतः घर के मुख्य द्वार पर भी गणेश जी की बाईं ओर सूंड घूमी हुई प्रतिमा स्थापित करना शुभ माना जाता है। इसके पीछे तर्क यह है कि जब भी हम बाहर जाते हैं तो कहीं बुरी बलाएं, विपदाएं या नेगेटिव एनर्जी हमारे साथ घर आ जाती है। घर में प्रवेश से पहले।
जब हम विघ्न विनाशक गणेश जी के दर्शन करते हैं तो इसके प्रभाव से यह सभी नेगेटिव एनर्जी वहीं रुक जाती है, वह हमारे साथ घर में प्रवेश नहीं कर पाती। घर में पॉजिटिव एनर्जी बनी रहती है और वास्तु दोष का नाश हो जाता है। अब बात करते हैं दाईं सूंड वाले गणपति जी की। जिस मूर्ति में सूंड के अग्रभाग का मोड़ दाईं ओर होता है उसे दक्षिणमुखी या दक्षिणाभिमुखी मूर्ति कहते हैं। इसका पिंगला स्वर होता है। यहाँ दक्षिण का अर्थ है दक्षिण दिशा या दाईं बाजू, जिसे हम सीधी बाजू कहते हैं। दक्षिण दिशा यमलोक की ओर लेकर जाने वाली होती है। वह दाईं बाजू सूर्य नाड़ी की है। जो यमलोक की दिशा का सामना कर सकता है वह शक्तिशाली होता है। वह जिसकी सूर्य नाड़ी कार्यरत हो वह तेजस्वी भी होता है। इन दोनों अर्थों से दाईं सूंड वाले गणपति जी को जागृत माना जाता है। ऐसी मूर्ति की पूजा में कर्म कांड के अंतर्गत पूजा विधि के सभी नियमों का यथार्थ पालन करना आवश्यक होता है। इससे दक्षिण दिशा से प्रसारित होने वाली रज लहरियों से कष्ट नहीं होता। इस मूर्ति की पूजा सामान्य पद्धति से नहीं की जाती। इसके लिए आपको एक विद्वान पंडित की आवश्यकता होती है, जिसकी देखरेख में पूजा संपन्न की जाती है। आपको रेशमी वस्त्र पहनने आवश्यक होते हैं। वह पूर्ण रूप से ब्रह्मचर्य का पालन करना पड़ता है। इस सूंड वाले गणपति जी थोड़े हठी होते हैं और आमतौर पर ऐसी प्रतिमा घर और ऑफिस में नहीं रखी जाती। इसको स्थापित करने के लिए धार्मिक रीतियों का पालन करना जरूरी होता है। अतः अधिकतर ऐसी मूर्ति देवालयों में स्थापित की जाती है। इन गणेश जी का पूजन शत्रु पराजय, विजय प्राप्ति, उग्र शक्ति प्रदर्शन जैसे कार्यों के लिए फलदायी माना जाता है। दाई और घूमी हुई सूंड वाले गणपति जी को सिद्धि विनायक कहा जाता है। अतः इनके दर्शन से हर कार्य सिद्ध होते हैं। किसी विशेष कार्य के लिए जाते समय यदि इनके दर्शन कर लिए जाएं तो कार्य अवश्य सफल होता है, वह शुभ फल प्राप्त होता है। सिद्धि विनायक मंदिर में दाईं ओर घूमी हुई सूंड वाले गणपति जी हैं, इसलिए इसकी आस्था और आय शिखर पर है। गणेश जी की कुछ प्रतिमाएं सीधी सूंड वाली भी देखी गई है। सीधी सूंड वाली गणपति जी की प्रतिमा दुर्लभ होती है और इसका सुषमा स्वर माना जाता है। इनकी आराधना रिद्धि सिद्धि, कुंडलिनी जागरण, मोक्ष, समाधि आदि के लिए सर्वोत्तम मानी जाती है। संत समाज ऐसी मूर्ति की आराधना करते हैं। अतः दोनों प्रकार के गणपति जी की स्थापना करना शुभ माना गया है, पर केवल दाईं और सूंड वाले गणपति जी की स्थापना के लिए विशेष नियमों का पालन किया जाए तो वो अभिष्ट फल देते हैं। आज की video में बस इतना ही। कल फिर मिलती हूँ आपको एक नई video के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।